10th science के अंतर्गत आज हम सोर कुकर के उपयोग के लाभ देखेंगे। सोर कुकर एक्चुअली हमारा वैकल्पिक या यूँ कहें कि गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आता है, मतलब इसे ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत माना जाता है और ये सामान्य तौर पर उपयोग में नहीं आता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं ऊर्जा का गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत। परंतु इसके उपयोग के कई लाभ हैं और इस पर हमने पिछले वीडियो में इसको प्रायोगिक रूप से भी चैनल पर उपलब्ध कराया है। तो आइए देखते हैं सोर कुकर के उपयोग के लाभ। सोर कुकर के उपयोग के क्या लाभ हो सकते हैं? तो जो हमारा सोर कुकर होता है, देखिए इसका जो डिज़ाइन है, आप इसको देखिए तो यहाँ ये अंदर की ओर इसमें एक हम कहते हैं कि काला रंग पुता होता है और सामान्य तौर पर इसकी सरफेस पर जो है काला रंग है ये उष्मा का अच्छा अवशोषण करता है और इसमें सूर्य की किरणों को फोकसित करने के लिए दर्पणों का उपयोग भी किया जाता है और एक कांच का ढक्कन भी होता है जो पौधाघर प्रभाव जैसे रिजल्ट देता है। खैर, हम अभी उपयोग के लाभ पर चर्चा करेंगे कि इसके उपयोग के क्या लाभ हैं। तो सोर कुकर में सबसे बड़ा जो फ़ायदा है कि इसमें आपको प्रदूषण नहीं होता, क्योंकि कहीं भी कोई धुआं वगैरह या कोई भी हानिकारक गैस सोर कुकर में देखिए ये जो खाना बन रहा है ये सूर्य के प्रकाश से बन रहा है, तो यहाँ कोई भी हानिकारक गैस नहीं बन रही है, कोई प्रदूषण नहीं हो रहा है। तो सोर कुकर के उपयोग का जो पहला लाभ है कि प्रदूषण नहीं होता है। दूसरा इसमें ये जो महत्वपूर्ण लाभ ये है कि भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं होता, क्योंकि जो सूर्य के ताप से या सूर्य के सूर्य की जो ऊर्जा है उस ऊर्जा का उपयोग करके चूँकि सोर कुकर में खाना बनाया जाता है तो फिर इसमें भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं होता है, क्योंकि बहुत अधिक मात्रा में ताप इसमें नहीं बढ़ता, केवल उतना ही ताप बढ़ता है जितने में खाना पक जाता है। तो इसमें भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं होता है। इससे एक फ़ायदा हो रहा है कि जब भोज्य पदार्थ जलेंगे नहीं तो फिर क्या होगा, एक तीसरा लाभ इससे होगा कि जो खाना है वो पौष्टिक होगा, है ना, क्योंकि कई बार क्या होता है कि भोज्य पदार्थों में जो पौष्टिक तत्व होते हैं वो जलने के कारण नष्ट हो जाते हैं, तो खाना जो है इसमें पौष्टिक और कैसा बनेगा, सुपाच्य बनेगा। तो आप इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ कर रखिएगा कि भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं होता, मतलब खाना कैसा बनेगा, पौष्टिक और सुपाच्य बनेगा। तो सबसे पहली बात तो ये कि प्रदूषण नहीं होता, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसमें कोई भी हानिकारक गैस उत्सर्जित नहीं होती। दूसरा है कि भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं है, और खतरा नहीं है तो खाना पौष्टिक और कैसा बनेगा, सुपाच्य बनेगा।
फिर एक ही समय में आप देखिए, ये देखिए तीन चार डिब्बे आप यहाँ देख लीजिए, चार तरह के खाने के भोज्य पदार्थ या चार तरह का खाना एक साथ एक ही समय में बन रहा है। तो एक ही समय में तीन या चार तरह का खाना या भोज्य पदार्थ एक ही समय में एक साथ बनाए जा सकते हैं। तो ये इसका फ़ायदा है कि हम एट ए टाइम जो है तीन या चार भोज्य पदार्थों को इसमें रखकर वो तैयार कर सकते हैं। और साथ ही इसमें सबसे बड़ी बात जो होती है वो है कि ईंधन की बचत होती है, कि इसमें कोई ईंधन यूज़ नहीं हो रहा है। भाई हम केवल सौर ऊर्जा का उपयोग कर रहे हैं तो ईंधन की क्या हो रही है, बचत हो रही है। और अगर ईंधन की बचत हो रही है तो हमें आर्थिक लाभ भी प्राप्त हो रहा है। तो ईंधन की बचत हो रही है और आर्थिक लाभ प्राप्त होता है। तो इस तरीके से सोर कुकर के उपयोग के जो महत्वपूर्ण लाभ है उसमें हम कह सकते हैं प्रदूषण नहीं होता है, भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं होता है और भोज्य पदार्थ अर्थात खाना जो है पौष्टिक और सुपाच्य बनता है। एक ही समय में तीन या चार भोज्य पदार्थ एक साथ बनाए जा सकते हैं और ईंधन की बचत होती है तथा आर्थिक लाभ होता है। धन्यवाद।